तो आज भारत में लॉकडाउन एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस लॉकडाउन के दौरान भारत के लोग अपना समय कैसे बिता रहे थे, यानी वो इस दौरान कर क्या रहे थे? इंटरनेट डेटा का विश्लेषण करने वाली एक बड़ी कंपनी केलागाटो ने इस पर एक रिसर्च जारी किया है और ये रिसर्च 2 फरवरी से 29 मार्च के बीच हासिल किए गए आंकड़ों पर आधारित है। भारत 24 मार्च से लॉकडाउन में है और इस दौरान भारत के करोड़ों लोग दिन में कई घंटे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बिता रहे थे, यानी लगातार अपने स्मार्टफोन्स पर थे। और इनमें सबसे आगे टिकटॉक और फेसबुक का इस्तेमाल करने वाले लोग हैं। पूरी दुनिया में टिकटॉक के 80 करोड़ और भारत में करीब 12 करोड़ यूजर्स हैं। इस ऐप का निर्माण चीन में हुआ है, ये चीन का ऐप है और चीन पर इस ऐप के जरिए लोगों का डेटा चुराने और अफवाहें फैलाने के आरोप भी लगते रहे हैं। इस रिसर्च के मुताबिक भारत के लोग पहले टिकटॉक पर औसतन 39.5 मिनट बिताते थे, लेकिन अब वो इस ऐप पर 56.9 मिनट बिता रहे हैं, यानी पहले से 17 मिनट ज्यादा। इसी तरह फेसबुक पर पहले लोग औसतन 41 मिनट बिताते थे, अब फेसबुक पर 66 मिनट बिता रहे हैं, पहले से 25 मिनट ज्यादा। भारत के इंटरनेट यूजर्स इंस्टाग्राम पर भी पहले के मुकाबले लगभग दुगना समय बिता रहे हैं। पहले 21 मिनट बिताते थे, अब 35 मिनट। जबकि लाइव मी जैसे ऐप्स पर लोग पहले के मुकाबले 315% ज्यादा समय बिता रहे हैं और बिगो ऐप पर लोग पहले के मुकाबले 66% ज्यादा समय बिता रहे हैं। ये दोनों भी चाइनीज ऐप्स हैं। जिस सोशल मीडिया ऐप को लोग एक दिन में सबसे ज्यादा बार ओपन करते हैं, खोलते हैं, उनमें पहले नंबर पर फेसबुक है। पहले भारत के लोग औसतन एक दिन में 13 बार फेसबुक ओपन करते थे, लेकिन अब लोग इस ऐप को औसतन 21 बार देखते हैं। रिसर्च में ये आंकड़े दशमलव में दिए गए हैं, लेकिन हम आपको ये राउंड फिगर में बता रहे हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। इंस्टाग्राम के मामले में यह संख्या 12 से बढ़कर 19, टिकटॉक के मामले में 7 से बढ़कर और आगे बढ़ गई है, ट्विटर के मामले में 8 से बढ़कर 10 और स्नैपचैट के मामले में 8 से बढ़कर 10 बार हो गया है। जिन ऐप्स को खोलने के बाद यूजर्स उस पर सबसे ज्यादा समय बिता रहे हैं, उनमें सबसे आगे ट्विटर है, यानी एंगेजमेंट रेट के मामले में ट्विटर ने सबसे बाजी मार ली है। डेली एक्टिव यूजर्स के मामले में ट्विटर की हिस्सेदारी 30%, लाइव मी की 25%, टिकटॉक की 11%, शेयर चैट की 10% और स्नैपचैट की 6% हिस्सेदारी है। जबकि लोग फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसे ऐप्स पर बार बार अपने स्मार्टफोन्स पर खोल तो रहे हैं, लेकिन इन ऐप्स पर ज्यादा देर टिक नहीं रहे। इसलिए फेसबुक के डेली एक्टिव यूजर्स की संख्या 1% कम हुई है, जबकि इंस्टाग्राम के डेली एक्टिव यूजर्स की संख्या ना घटी है और ना ही बढ़ी है।
जिन ऐप्स के आधार पर यह रिपोर्ट तैयार की गई है उनमें से करीब 30% चाइनीज ऐप्स हैं और जिन ऐप्स पर यूजर सबसे ज्यादा समय बिता रहे हैं उनमें से भी ज्यादातर चाइनीज हैं। इसके अलावा कुछ विदेशी और भारतीय ऐप्स में चीन की कंपनियों की भारी भरकम हिस्सेदारी है। इनमें से कुछ ऐप्स फेक न्यूज फैलाने का काम भी कर रहे हैं। उदाहरण के लिए मार्च के अंत तक भारत में टिकटॉक पर ऐसे 30,000 से ज्यादा वीडियो शेयर किए गए जो नफरत फैलाने वाले थे। कुछ दिन पहले हमने आपको बताया था कैसे जब तक दुनिया के बड़े बड़े देश कोरोना वायरस को कंट्रोल करेंगे तब तक चीन दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं को कंट्रोल कर चुका होगा। लेकिन आज आप ये कह सकते हैं कि जब दुनिया के देश अपने नागरिकों को लॉकडाउन में कंट्रोल करेंगे तब तक उनके खाली समय का फायदा उठाकर उनका डेटा कंट्रोल किया जा चुका होगा। या आप ये भी कह सकते हैं कि जब तक दुनिया के 400 करोड़ लोग लॉकडाउन से बाहर आएंगे तब तक उनका डेटा बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए सबसे बड़ा खजाना बन चुका होगा।